पंदरा हजार साल पहले हिमाले की उची चोटियों में एक योगी प्रकट हुए कोई नहीं जानता था कि वे कहां से आये हैं उनके अतीद की कोई जानकारी नहीं थी तो लोग उनके आसपास इखटे हो गए क्योंकि उनकी उपस्थिती इतनी जबरदस्त थी लोगों का एक बड़ा समूह इखटा हो गया उन्हें उमीद थी कि वे कुछ बोलेंगे, कुछ करेंगे उन्होंने न तो कुछ किया ना ही कुछ बोले, बस बैठे रहे अगर मैं यहाँ दो घंटे तक बस बैठा रहूं तो मैं कलपना कर सकता हूं पंदरा मिनिट में पिछली लाइन में बैठे लोग और वे धीरे धीरे अब भी सिनमा जा सकते हैं चलो चले अगर मैं दो घंटे तक कुछ न बोलू तो 90 प्रतिशत लोग चले जाएंगे अगर मैं 6 घंटे तक कुछ न बोलू तो बस कुछ बहुत मजबूत लोग ही टिके रहेंगे बाकि सब चले जाएंगे यही उनके साथ हुआ उन्होंने न तो कुछ किया नहीं कुछ बोले बस बैठे रहे एक दिन या एक हफ़ते नहीं वे महीनों तक बस थिर बैठे रहे सभी चमतकार की उम्मीद कर रहे थे कुछ नहीं हुआ वे बस बैठे रहे लेकिन वे एक बहुत बुनियादी चमतकार नहीं समझ पाए क्योंकि फिलहाल आपके शरीर की प्रकृति ऐसी है कि आपका अच्छा ध्यान रखा जा रहा है आपने दोपहर में भोजन किया, शाम में शायद नाश्टा किया और नीन ना आने के लिए कॉफी भी पी और शायद आपके बैग में भी कुछ है कितनी चीज़े हैं इन सभी चीजों का ध्यान रखा जा रहा है इसलिए ये ठीक है मान लीजिये हम आपको यहां चार घंटे बिठा दें सद्गुरू कम से कम पानी ठीक है पानी पीलो पानी पीने के बाद क्या आप यहां बैठ सकते हैं सद्गुरू ठीक है वो करके आओ सद्गुरू ठीक है अगर यह अनुमती दी तो अगली चीज बिना अनुमती के बस हो जाएगी या दूसरे शब्दों में जिसे आप शरीर कहते हैं वो बस प्रक्रियाओं की एक श्रिंखला है जब आप उनका ध्यान रखते हैं सिर्फ तभी यह ठीक रहता है अगर आप ध्यान न रखें तो आप देखेंगे यह क्या मुसीबत है जब आप शरीर का ध्यान नहीं रखते अगर आप भूखे हैं वो छोड़िये लोग कहते हैं कि एक मिनिट कितना लंबा है यह इस पर निर्भर करता है कि आप बात्रूम के दरवाजे के किस तरफ है अंदर से कोई कहता है बस एक मिनिट बाहर वो एक युग की तरह लगता है ठीक है क्यूंकि शरीर की प्रकृती है अगर आप इसका ध्यान न रखें तो ये बहुत बड़ी मजबूरी बन जाएगी और बहुत परिशान करेगी पर वे बस बैठे रहे उन्होंने न तो कुछ खाया न पिया नहीं शौच गए बस थिर बैठे रहे लोगों को ये भी समझ नहीं आ रहा था कि वे जिन्दा है या मर गए उनके जीवित होने का एक ही लक्षर था कि रुक रुक कर उनके गालों पर पर्मानंद के आंसू बह रहे थे वरना वे बिना हिले डुले बैठे रहे तो बस साथ लोग रुके रहे उनके इस तरह बैठने का चमतकार समझ आया क्योंकि अगर वे इस तरह बैठे हैं तो इसका मतलब ये है कि वो भौतिकता से परे हैं वरना वे ऐसे बैठी नहीं सकते ये साथ लोग रुके रहे और आज हम उन साथों को सब तरिशियों के नाम से जानते हैं ये आदियोगी के पहले शिश्य थे तो ये आदियोगी बस बैठे रहे और जब इन सातों ने रुची दिखाई तब उन्होंने कहा ये आप के लिए नहीं है ये कोई मनोरंजन नहीं है वे बोले नहीं हम कुछ भी करने को तयार हैं उन्होंने उन लोगों को कुछ शुरुआती तयारी कराई, वे कई सालों तक तयारी करते रहें, फिर एक दिन जब सूरज की गती बदल रही थी, अभी अभी हमने गृष्म संक्रांती से शरत संक्रांती में प्रवेश किया है, 22 दिसंबर को, ये फिर से 21 जून को होगा, और ये 21 जून दुनिया के लिए बहुत ही महत्वपून है, क्योंकि इसी दिन आदियोगी ने दक्षण की ओर मुड़ कर शिक्षा देनी शुरू की थी, क्योंकि सूरज दक्षण की ओर मुड़ गया, तो वे भी दक्षण की ओर मुड़ गये, और इंसान होने का यंत्र विज् इसी दिन को सौभाग्य से संयुक्त राष्ट्र ने विश्व योग दिवस घोशित किया है, क्योंकि इसी दिन योग की शुरुआत हुई थी, इंसानी यंत्र विज्ञान को समझने की ये अद्भुत प्रक्रिया शुरू हो गई, ये सभी धर्मों से पहले की बात है, जब धर्ती पर कोई धर्म नहीं था, 15,000 साल पहले उन्होंने इंसान होने का यंत्र विज्ञान समझाया, और कई पहलू सामने आए, उन्होंने 112 तरीके सिखाए, जिनसे इंसान अपनी परम प्रकृती को पा सकता है, और जब लोगों ने पूछा, विशेश रूप से उनकी पत अगर आप शरीर में हैं, तो सिर्फ 112 तरीके हैं, अगर आप शरीर से परे हैं, तो इस स्रिष्टी में जितने परमानू हैं, उतने मार्ग हैं, अगर आप खोज करना चाहते हैं तो, लेकिन अगर आप शरीर में हैं, तो सिर्फ 112 तरीके हैं, और पूरा योग विज्ञान आ तो इसे कैसे तैयार करें, इससे अपनी इच्छा के अनुसार कैसे काम करवाएं, तो ये पूरा तंत्र विज्ञान आधी योगी ने कई सालों तक सिखाया, और उन्होंने ये व्यापक ज्ञान दुनिया को दिया, और फिर इन साथ लोगों को साथ अलग-अलग दिशाओं मे जाने को कहा, एक मध्ये एशिया गए, एक उत्तरी आफरिका गए, एक दक्षिन अमेरिका गए, एक दक्षिन पूर्वी एशिया गए, एक हिमाले परवत के भारतिय हिस्से में आए, एक उनके साथ रुग गए, और एक अन्य, जो हमारे लिए बहुत महत्वपून है, अग तक्कन पठार में उन्होंने सुनिश्चित किया कि हर वो इनसान जो यहां रहता है, वो आध्यात्मिक प्रक्रिया के बारे में कुछ न कुछ जाने